Hello guys, welcome back to Sarkari Naukri Vale Baba. I am Dhananjay. तो जैसा कि मैंने कहा था कि rbi अपने जनवरी लास्ट से अपने नोटिफिकेशन निकालना स्टार्ट कर देगी और आप खुद सामने देख सकते हैं कि rbi ने अपने नोटिफिकेशन निकालने स्टार्ट कर दिए हैं। और जैसा कि मैंने कहा था कि ग्रेड बी और RBI assistant का आपका जो नोटिफिकेशन है वो आपका फरवरी में आएगा, तो आप देख लीजिएगा कि 5 फरवरी को आपका नोटिफिकेशन जो है वो आपका RBI grade B और RBI assistant के लिए हर हाल में आ जाएगा। आप में से बहुत से स्टूडेंट हैं जिन्होंने बात नहीं मानी, कमेंट सेक्शन में क्या क्या लिखा, लेकिन मैंने ये बात कही थी तो आप खुद इस बात का नतीजा देख रहे हैं। मैं जो भी बात कहता हूँ वो बिल्कुल जेन्युइन कहता हूँ। आप खुद देखिए कि rbi ने notification group grade, grade B legal officers के आपके निकाल दिए हैं, मैनेजर के निकाल दिए, क्यूरेटर, लाइब्रेरी प्रोफेशनल के नोटिफिकेशन निकाल दिए हैं। और ये जो नोटिफिकेशन है आपका वो फॉर्म भरने आपके 15 जनवरी से आपके स्टार्ट हो जाएंगे और लास्ट डेट है 4 फरवरी की। जैसे ही लास्ट डेट इसकी कंप्लीट होगी 5 फरवरी को सीधा आपका नोटिफिकेशन निकल आएगा आपका RBI grade B के लिए और RBI assistant के लिए। ठीक है, आप में से बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने कहा अप्रैल में आएगा, मई में आएगा, और मैंने हर बार यही कहा कि rbi का जो नोटिफिकेशन है वो आपका फरवरी में ही आएगा और एग्ज़ाम आपका मार्च में होगा ही होगा। मैंने आपको प्रॉपर स्ट्रेटेजी का भी वीडियो, वीडियो बताया, RBI grade B का भी, RBI assistant का भी। अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके अभी देख लीजिए। साथ ही साथ अगर प्रिपरेशन आपने स्टार्ट नहीं करी तो अभी स्टार्ट कर दीजिए, अभी आपके पास टाइम है। जिन भी स्टूडेंट्स को लग रहा था अप्रैल में था तो उनके लिए ये सामने नतीजा रहा है। ठीक है, आप खुद देख सकते हो, जब वो नोटिफिकेशन आएगा उनको खुद ऑलरेडी अंदाज़ा हो जाएगा। ऐसे लोग प्रिपरेशन नहीं करते, सिर्फ ऐसे लोग क्या होते हैं कि सिर्फ बात कहते हैं। अगर आपको प्रिपरेशन करनी है तो आपको बिल्कुल डिसिप्लिन में होकर आपको प्रिपरेशन अपनी कंटिन्यू करनी होगी। बाकी जो भी बाहर बात चली उस पर फोकस मत कीजिए, जो जेन्युइन चीज़ है सिर्फ उसी पर ही भरोसा करिए। ठीक है, तो अभी हम बात करेंगे कि हमारा क्या क्या नोटिफिकेशन डेट है, क्या फी स्ट्रक्चर है, हर एक चीज़ मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपने देख लिया कि जेन्युइन जो मैंने चीज़ बताई थी वही बिल्कुल निकल के आ रही है। ठीक है, तो वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें जितना जितना ज़्यादा हो सके। अभी मैं आपको बताता हूँ कि इसकी जो एग्ज़ाम फ़ी है वो सिक्स हंड्रेड रुपीज़ है जनरल और ओबीसी के लिए। S C S T P H के लिए आपकी जो एग्ज़ाम फ़ी है इन वैकेंसीज के लिए वो आपकी है हंड्रेड रुपीज़। ठीक है, अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि भाई ग्रेड बी लीगल ऑफिसर का जो ELIGIBILITY है वो आपकी बैचलर डिग्री होनी, बैचलर इन लॉ होनी चाहिए। ठीक है, साथ ही साथ अगर हम मैनेजर की बात करें सिविल की, तो यहाँ पे आपकी जो बीटेक होना चाहिए वो आपका सिविल में होना चाहिए। मैनेजर इलेक्ट्रिकल में आपका बीटेक आपका इलेक्ट्रिकल ट्रेड में होना चाहिए। अगर हम बात करें लाइब्रेरी प्रोफेशनल्स की, तो इसमें आपकी जो ग्रेजुएशन या बैचलर डिग्री होनी चाहिए वो आपकी किस में होनी चाहिए, लाइब्रेरी में होनी चाहिए। ठीक है, साथ ही साथ अगर हम बात करें क्यूरेटर की, ठीक है, तो इसमें क्या होनी चाहिए, ये बैचलर डिग्री इसमें मैंने देखी नहीं, मैं आपको एक बार देख के मैं बता दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले अभी हम चलते हैं कि भाई फॉर्म मैंने बता दिया ऑलरेडी कि 15 जनवरी से आपके स्टार्ट है और 4 फरवरी को शाम के 6 बजे तक फॉर्म जो है वो ओपन रहेंगे। 4 फरवरी के बाद फॉर्म क्लोज हो जाएंगे। 6 मार्च को एग्जाम डेट है। आप खुद देखिए कि फरवरी में लास्ट डेट और मार्च में एग्जाम है। सेम ऐसे ही RBI Grade B का भी यही हाल होने वाला है। देखिएगा मार्च में एग्जाम हो जाएगा। जो लोग तैयारी कर रहे हैं वो लोग निकाल लेंगे, जो नहीं कर रहे हैं वो बैठे रहेंगे। आपको तैयारी करना है या नहीं ये आपको चूज़ करना है। मैंने ऑलरेडी वीडियो डाल दिया है 3 मंथ्स की प्रिपरेशन का, RBI Grade B assistant का, आप एक बार जाके देखिए, आपको बहुत सारी चीज़ें वहाँ से आपको क्लियर होंगी। मैंने एक एक बुक लिस्ट वहाँ पर क्लियर करके वहाँ पर बताई हुई है, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं कि वैकेंसी वैकेंसी वाइज तो लीगल ऑफिसर की 2 वैकेंसी है, मैनेजर सिविल की 3 है, 6 है, इलेक्ट्रिकल की आपकी 3 है, लाइब्रेरी प्रोफेशनल की 1 है, ग्रेड ए की आपकी 1 है, क्यूरेटर की आपकी 1 वैकेंसी है, ठीक है। अब हम इसके आगे नीचे चलते हैं, देखते हैं कि क्या भाई EXAM PATTERN है आपका अलग अलग वैकेंसी के लिए। तो जैसा कि आप देख रहे हैं EXAM PATTERN आपका बता दूं मैं कि पेपर 1 जो होगा वो जनरल नॉलेज ऑफ लॉ का होगा, टोटल 150 मार्क्स का होगा। पेपर 2 जो होगा 100 का होगा और दोनों 3-3 घंटे के पेपर होंगे। टोटल आपका 250 मार्क्स का ओवरऑल पेपर होगा। पेपर फर्स्ट एंड पेपर 2 मिला के इंटरव्यू के लिए 40 मार्क्स, टोटल 290 में आपकी मेरिट जो है वो आपकी ओवरऑल बनेगी जाके, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट हम बात करते हैं जो हमारा मैनेजर सिविल और इलेक्ट्रिकल का आपका एग्जाम है, इसमें क्या होना चाहिए आपके लिए कि इसमें आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा, 1 घंटे का टाइम रहेगा, 100 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। पेपर फर्स्ट जो होगा, पेपर सेकंड जो होगा वो आपका डिस्क्रिप्टिव होगा, उसमें 3 घंटे का पेपर होगा, 100 मार्क्स का होगा और इसमें आपको ऐसे वगैरह भी लिखनी होगी, ठीक है। जैसा आपका बीई में इलेक्ट्रिकल और सिविल में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सेम ऐसे ही आपके क्वेश्चन जो है वो पूछे जाएंगे। टोटल आपका 200 मार्क्स का total overall paper first and paper 2 मिला के आपका होगा और पेपर फर्स्ट और पेपर 2 दोनों एक ही दिन में आपके कंडक्ट कराए जाएंगे। 35 मार्क्स का इंटरव्यू होगा, वो आपका बाद का कराया जाएगा और टोटल ग्रांड टोटल 235 में आपकी फाइनल मेरिट काउंट होगी। इसके बाद ही आपका डिक्लेयर किया जाएगा कि कौन आपका जो है वो सेलेक्ट हुआ है या कौन सेलेक्ट नहीं हुआ है, ठीक है। तो सब मेरे, मेरे साथ मैंने सारी चीज़ें अभी इस वीडियो में मैंने क्लियर कर दी हैं इन वैकेंसीज के बारे में। तो मेक श्योर आप चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि मैं जो कहता हूँ वही आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो बहुत सी आने वाली अपडेट्स ऐसी हैं जो आपके लिए इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो मेक श्योर चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन दबाना बिल्कुल भी मत भूलें। ओके।